Waqf board में सुधार को लेकर के लगातार जो बात हो रही है उस पर बात करने के लिए हमारे साथ काशी के जो नागरिक हैं वो मौजूद हैं, काशी के जो वरिष्ठ नागरिक हैं वो भी मौजूद हैं। सर, जिस तरीके से Waqf Board में सुधार की बात की जा रही थी और इसके लिए लगातार बिल आने की बात हो रही थी, क्या लगता है इससे कितना सुधार होगा?
देखिए, हम लोगों का जो मानना है, जो हम लोगों ने पढ़ा लिखा सुना, Waqf Board के पास इतनी अपार अकूत संपत्ति कब आई, कैसे आई, हम लोगों को तो पता नहीं। लेकिन वर्तमान में जो उसमें सुधार की चर्चा चल रही है, इससे बड़ा हम लोग जैसे व्यक्ति को बड़ा संतोष, आत्मसंतोष मिल रहा है कि ज़रूर कुछ न कुछ हो, होना चाहिए, अवश्य होना चाहिए। क्योंकि इस देश में और दूसरा पक्ष जो आप कह रहे हैं या लोग कह रहे हैं कि वो मान नहीं रहे हैं, उनको मानना चाहिए। हमारा देश, हमको लगता है विश्व में ऐसा कोई देश नहीं है जहां इस तरह का प्रेम सौहार्द से सब लोग रहना चाहते हैं। यहाँ का जो बहुसंख्यक समाज है वह विशेष रूप से सहिष्णु है दूसरे समाज के प्रति। तो उन लोगों को स्वयं सोचना चाहिए कि उस संपत्ति का विधिवत जांच करके वह क्यों है, कैसे है, उसका एक सही तरीका अपना करके देश हित में जो निर्णय हो ऐसा लेना चाहिए, सबको मानना चाहिए, हमारा मानना है।
बिल आने वाला है जिसमें कुछ संशोधन होने वाले हैं, यह कितना जरूरी है देश हित में?
देखिए, Waqf Board की जो संपत्ति है बिल्कुल कानूनी मुद्दे की चीज़ है कि कहाँ से आई, कैसे आई। आज आ, हम भारत में या उत्तर प्रदेश में हम लोग हैं, बनारस में हैं, जिसकी संपत्ति एक लॉ में नियम कानून है कि पुश्तैनी आई, हेरिडिटी चली आई, ज़मींदारी से आई, कहाँ से आई, तो ये Waqf Board की जो संपत्ति कहाँ से आई ये कानूनी मुद्दा है। ये जांच अभी हुआ कि जांच होनी चाहिए, जांच हो के आए और उस पर सही दिखा जाए, जिसकी जो संपत्ति है उसके पास जाना चाहिए।
कितना जरूरी आप मानते हैं Waqf Board की बिल का संशोधन, क्योंकि लगातार इस पर मांग उठती रही है। दूसरा पक्ष का कहने ये कह रहा है कि हम किसी भी तरीके से संशोधन को नहीं मानेंगे।
नहीं, जैसा कि अभी बताया सर ने कि इसकी पूर्ण रूप से जांच करके और वास्तविक स्थिति हम लोगों को भी ये नहीं मालूम है कि वो संपत्ति कहाँ से आई, उसकी पूर्ण रूप से जांच करके और उसको सबके सामने अपने समाज में उसको जो हमारा देश है सभी को मिला के ही चलता है, तो उसको उस रूप में परिवर्तित करके Waqf Board की जांच करके उस संपत्ति को खुलासा किया जाए, जिससे कि देश का विकास हो और आपस में भाईचारा का संबंध हो।
सरकार भी लगातार ये कह रही है कि Waqf Board में आखिर संपत्तियां कौन-कौन सी है, इसके बारे में जानकारी के लिए बहुत सारे भ्रम हैं, इसको दूर करने के लिए Waqf Board का संशोधन बिल जो है वो बेहद ज़रूरी है। पर दूसरा पक्ष किसी भी तरीके से कोई बात सुनने को तैयार ही नहीं है। क्या लगता है देश हित में ये कितना ज़रूरी है?
देश हित में तो बहुत ज़रूरी है। अगर इस देश में रहना है तो इस कानून को मानना पड़ेगा, और कानून मानने के लिए आपको अपनी संपत्ति, अपनी हैसियत, अपना जो आपका धन है उसको सरकार के सामने आप डिक्लेयर करिए उसको। हमारे हिंदू एक्ट में भी है कि जो भी हम लोगों के पास प्रॉपर्टियां हैं सब सरकार के सामने डिक्लेयर्ड हैं। भाई खतौनी है, खसरा है, सब हमारा नाम चढ़ा हुआ है, तब ना हम, हम उसके ऑनर हैं, मालिक हैं। उसी तरह उसको, उसमें भी होना चाहिए कि इसका ऑनर पहले कौन था, आज कौन है, और ये कहाँ से आई, कितना दान दिया गया। दान के लिए तो लोग कहते हैं कि दो बिस्सा दान दिया गया और एक बीघा उसमें रजिस्ट्री हो गई। तो भैया इस तरह से कैसे होगा? दो बिस्से अगर दान है तो दो ही बिस्सा दान लिखिए ना, एक बीघे कहाँ से उसमें रजिस्ट्री हो जाएगी? तो जितने का हो वो सही हो, और मानना तो पड़ेगा। अगर इस देश में रहना है तो इस देश का कानून तो मानना पड़ेगा।
कई बार देखा गया है कई ऐसी संपत्तियां हैं जहां Waqf Board ने अपना बोर्ड लगा दिया और फिर कह दिया कि भाई संपत्ति तो हमारी है, पर अब इस पर संशोधन बिल की लगातार सरकार बात कर रही है, पर दूसरा पक्ष इसके लिए राजी नहीं हो पा रहा है। आम जनता इसको लेकर क्या सोचती है?
देखिए, बेसिकली आम जनता क्या सोचती है वो उसका एक सामान्य राय होता है, और आम जनता वही सोचती है जो मीडिया या पढ़े लिखे वर्ग उसको सोचवाने के लिए मजबूर करते हैं। क्योंकि आम जनता, भारत की जो आम जनता है बेसिकली वो एजुकेशन पॉलिसी और भी कम तमाम चीज़ों से बहुत पीछे है अभी, और वो स्वयं के हित को तो रख ही नहीं सकती, तो पब्लिक इंटरेस्ट की वो बात कैसे करे। बेसिकली अभी उनमें जो पुनर्जागरण की संभावना है वो आंशिक रूप से है, पूर्ण रूप से हुई नहीं है, और जब तक ये नहीं होगा नहीं हो सकता। लेकिन मुद्दा अगर एक प्रॉपर्टी की है और बेसिकली अगर वो प्रॉपर्टी राष्ट्रहित के लिए है और राष्ट्रहित का इशू है, तो अकॉर्डिंग टू लॉ अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की बात करें तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो बेसिकली प्रॉपर्टी के राइट्स की बात करता है, पर वो प्रॉपर्टी कैसी होनी चाहिए? लीगल होनी चाहिए, इलीगल नहीं होनी चाहिए। लिबर्टी की बात करता है, पर लिबर्टी कैसी होनी चाहिए? रिस्ट्रिक्टेड लिबर्टी है। रिस्ट्रिक्टेड लिबर्टी का मतलब यह है कि जो भी लिबर्टी होगी वो राष्ट्र हित में होगी, राष्ट्र के अगेंस्ट नहीं होगी। और कोई भी इलीगल एक्टिविटी होती है तो वो राष्ट्र के अगेंस्ट है, और कोई भी इलीगल एक्टिविटी जो राष्ट्र के अगेंस्ट है उसके लिए लॉ बनना चाहिए, लॉ को स्टैब्लिश होना चाहिए, उसका इम्प्लीकेशंस होना चाहिए, और हर व्यक्ति उस लॉ को मानने के लिए बाध्य है। हाँ, ये हो सकता है कि उसमें कुछ कमियां होंगी तो वो इम्प्लीकेशंस के बाद अमेंडमेंट्स आएंगे, वो देखे जाएंगे, उस पर क्वेश्चंस होंगे। लेकिन कोई भी प्रॉपर्टी जिस पर आप बोर्ड लगा देते हैं और ये कहते हैं कि ये Waqf Board की प्रॉपर्टी है या किसी अन्य संस्था की भी प्रॉपर्टी, मैं केवल Waqf Board की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि भारत में ऐसे तमाम संपत्तियां हैं, ऐसे तमाम संस्थाएं हैं जिन लोगों ने संपत्तियों को अवैध रूप से कब्जा किया है। तो ये इस तरीके का कानून हर किसी के लिए लाना चाहिए और हर वर्ग के लिए लाना चाहिए, चाहे वो हमारे ट्राइब्स हों, चाहे वो हमारे इंडिया के और भी कम्युनिटीज़ हों या कोई भी धार्मिक संस्था हो, सबके लिए इस तरीके का कानून ला करके और सबको उस कानून के दायरे में ला करके विधि का जो सामान्य अनुक्रम की जो प्रक्रिया है उसका पालन कराना चाहिए। और सबको और इस बात को सभी को मानना चाहिए कि अगर विधायिका ने कोई लॉ बनाया है तो वो जस्ट, फेयर और रिजनेबल ही होगा और बिना किसी क्वेश्चन के प्रथम दृष्टया तो उसे स्वीकार करने की संभावना होनी चाहिए, सबके साथ ये होनी चाहिए। मैं खुद की बात नहीं करता हूँ, एवरी पर्सन। क्यों? क्योंकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्टिंग से ही कहता we the people of India. जब we the people of India तो एवरी पर्सन इन इंडिया जो भी भारत में रह रहा है वो इस्टेब्लिश होता है रूल ऑफ लॉ से, और अगर रूल ऑफ लॉ से इस्टेब्लिश होता है तो कोई भी कानून जो विधायिका बनाती है उसे यहाँ के लोगों को स्वीकार करना चाहिए।
बेनामी संपत्ति की बात होती है और बेनामी संपत्ति बाद में दिखाई देती है कि Waqf Board का एक बोर्ड लग गया, संपत्ति उनकी हो गई। इसी को लेकर के बिल आ रहा है। क्या लगता है आपको कि ये बिल कितना ज़्यादा ज़रूरी है?
अनूप जी ने काफ़ी विस्तार से भारतीय संविधान के तहत भारत के नागरिकों के बारे में, उनके कर्तव्यों के बारे में चर्चा की है। मैं उससे शत प्रतिशत सहमत हूँ। कोई भी चीज़ पर उंगली दिखा देने से, किसी भी चीज़ पर उंगली दिखा देने से वह चीज़ उसकी नहीं हो जाती है। हमें ये इस्टेब्लिश करना होगा कि हम इसके मालिक कौन हैं, और इस लिहाज से जो बिल आ रहा है वह जायज़ है और प्रत्येक भारतीय नागरिक को, चाहे वह किसी भी संप्रदाय का हो, उसका ऑनर करना चाहिए, क्योंकि एक तरफ आप संप्रदाय, एक संप्रदाय संविधान की दुहाई देता है और दूसरी तरफ उसके उल्लंघन की बात करता है। हम नहीं मानेंगे, जैसे कि आपके प्रश्नों में रहा, तो नहीं मानना तो आप तो संविधान को नहीं मान रहे हैं ना। तो बिल जायज़ है और बिल पर चर्चा होनी चाहिए। चर्चा होने के बाद जो भी चीज़ें सही हैं उस रूप में पास होना चाहिए और हमें उन चीज़ों का सम्मान करना चाहिए।
एक अल्पसंख्यक विक्टिम कार्ड खेला जाता है कि हमारे हम अल्पसंख्यक हैं इसलिए हमारे संपत्ति को हड़पे जाने की साजिश हो रही है बिल के द्वारा।
एक सामान्य अल्पसंख्यक कभी इन विवादों में नहीं पड़ता है। यह एक राजनैतिक जो है, आदमी को विकास से, उसके अधिकारों से भटकाने का एक मुद्दा है।
जो एक चंद लोग अपने राजनैतिक हित के लिए यह करते हैं, जो कि एक उन्नत, एक प्रबुद्ध समाज में यह मान्य नहीं है।
मान्य नहीं है। बिल्कुल यही बात लगातार हम बात कर रहे थे। जिस तरीके से Waqf Board के बिल की बात हो रही है, अगर ये बिल आता है तो कहीं ना कहीं Waqf Board की जो संपत्ति है वो निर्धारित हो जाएगी, पर लगातार इस बिल का विरोध हो रहा है अल्पसंख्यक द्वारा। कह रहा है, कहा जा रहा है कि इस बिल के माध्यम से उनकी संपत्तियों को हड़पे जाने की कोशिश होगी।
मेरा मानना ये है कि जो अल्पसंख्यक सामान्य प्रबुद्ध समझदार लोग हैं, जो जानते हैं, वो इस तरह की बात नहीं करते। वो लोग करते हैं जो जानबूझ करके जागते हुए भी सो जाते हैं, क्योंकि ये कतई उन्हीं का उल्टा मान लिया जाए। मेरा ये कहना है कि यदि वो अगर हमारे स्थान पे हों और जो काम दूसरे समुदाय के लोगों के साथ किया जा रहा है, अगर वही उनके साथ हो तो क्या उनको ये पसंद करेंगे? तो ये वसुधैव जब कुटुंबकम की बात हम करते हैं, एक, एक राष्ट्र एक कानून की बात करते हैं, और ऐसा कहाँ लिखा है कि आपके रजिस्ट्री किए हुए भूभाग पर, आपके आवास पर, आपके दफ्तर पर, आपके फैक्ट्री पर आकर के हम कह दें कि ये हमारा है तो हम सुप्रीम कोर्ट भी नहीं जा सकते, ये कौन सा न्याय है? तो ये गलत है। इसलिए जो बिल आ रहा है उस पर बिल्कुल चर्चा होनी चाहिए और सबको न्याय मिलना चाहिए जो न्यायोचित है। ये बिल्कुल ऐसा ये जो अधिकार मिला है, इससे समाज में शांति नहीं स्थापित हो सकती। और कुछ लोग जो अवसरवादी हैं, है ना, उनको ये मौका मिलता रहेगा एक दूसरे को लड़ाने का। तो जो भटके हुए लोग हैं वो इस तरह की बात कर रहे हैं। हम सबको समझना चाहिए और जागरूक होना चाहिए कि अगर हमको जो चीज़ पसंद नहीं है तो वो दूसरे को कैसे होगी, तो समस्या निकल आएगा।
इस बात को लेकर लगातार हम चर्चा भी कर रहे हैं। आप लोग वरिष्ठ नागरिक हैं, आप लोगों ने सब कुछ देखा है देश में। जिस तरीके से Waqf Board का ये जो बिल संशोधन की बात हो रही है, इससे ना सिर्फ प्रॉपर्टीज़ को एक नाम मिलेगा बल्कि आइडेंटिटी भी होगी। क्या लगता है कि ये बिल कितना ज़्यादा जरूरी है और इसका विरोध जो हो रहा है ये कहीं ना कहीं से क्या राजनीति से प्रेरित है?
हाँ, बिल्कुल राजनीति से प्रेरित है। और कानून तो जब संविधान एक है भारतवर्ष का तो कानून तो सबके लिए एक होना चाहिए। और न्यायपालिका हमारी चौथे स्तंभ के रूप में स्थापित है यहाँ, तो उसके, उससे बाहर तो कोई हो ही नहीं सकता है। ये तो गलत बिल आ करके और ट्रिब्यूनल की स्थापना हुई है और उसको जो पू-, इतना पावर दे दिया गया है वो बिल्कुल गलत है। किसी भी चीज़ की समीक्षा का अधिकार तो न्यायपालिका को होनी ही चाहिए। सुप्रीम बॉडी वही है। जब कार्यपालिका के ऊपर न्यायपालिका हावी हो जाती है तो ये तो एक माने अलग चीज़ है, व्यक्तिगत कानून कोई चल नहीं सकता है इस देश में। इसलिए Waqf Board पर तो नियंत्रण बहुत ज़रूरी है। बनवाना वो लोग करते हैं, उसमें भी आम वर्ग के लोगों को तो फ़ायदा होता नहीं है। कुछ जो तथाकथित लोग उस पर बैठे हुए हैं, जो उसको अपने अंदर में रखे हुए हैं कंट्रोल में, वो उससे लाभान्वित होते हैं। जो उसका मूल उद्देश्य है उससे तो वो बिल्कुल भटके हुए हैं, इसलिए इस पर तो होनी ही चाहिए।
क्या लगता है आपको कि इस तरीके से भाई साहब कह रहे हैं कि Waqf Board का जो संशोधित बिल है इससे सब कुछ साफ हो पाएगा, जो भ्रम की स्थिति है वो साफ हो पाएगी, मगर जो दूसरा पक्ष है वो किसी भी तरीके से इस बात पर तैयारी नहीं होना चाहता।
पहले तो मैं अपना नाम बता दूं, मेरा नाम बिलाल अहमद है, मैं यहीं रहता हूँ निसर्ग चौराहे पे। बात इसमें कहीं से भी राजनीति की नहीं है, ना कोई मठाधीश का इसमें बनना चाहिए कोई पावर। जो इसमें कोई भी कोई भी धर्म मज़हब की ज़मीन हो, जो लीगल है, सुप्रीम कोर्ट से फैसला हो, आपस में चर्चा हो, कोई मठाधीश कोई भी धर्म की, कोई भी संप्रदाय की, कोई भी मज़हब की ज़मीन हो, उसको अगर वो एक्स्ट्रा है तो जो बेघर हैं, जिनकी मजबूरी है, जिनके पास मकान नहीं है, उनको ये दे देना चाहिए।
All India Muslim Personal Law Board के अध्यक्ष ने कहा है कि वक्फ संशोधन एक्ट अगर पास होता है तो ये मुसलमानों के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित होगा। मुसलमानों की मस्जिदें, कब्रिस्तान और तमाम जगह उनसे वापस ले ली जाएंगी। इसी तरीके का बयान दूसरी तरफ से भी आया है और ये सनातन बोर्ड की मांग की जा रही है। कहा जा रहा है कि जिस तरीके से Waqf Board है उसी तरीके से सनातन बोर्ड भी बने। कानपुर के तमाम लोग हमारे साथ मौजूद, उनसे बात करते हैं और बात जानने का प्रयास करते हैं कि लोग क्या सोचते हैं इस मुद्दे को लेकर के। वैसे ये बताइए कि एक तरफ Waqf Board को लेकर के कहा जा रहा है कि अगर संशोधन एक्ट पास हो गया तो मुस्लिमों की संपत्तियां जो हैं वो छीन ली जाएंगी, दूसरी तरफ अब सनातन बोर्ड की भी मांग की जा रही है।
मुसलमानों को कुछ भला करना चाहते हो तो इतनी संपत्ति है, आप उनको किसी योजना में लाभ ना देके उनकी वक्फ संपत्ति के ऊपर सरकारी स्कूल, कॉलेजेस और भी जो उनकी जो है ज़रूरत की चीज़ है उन सबको जो है उस पर लाभान्वित करके उनको फ़ायदा पहुँचाया जा सकता है। क्योंकि इस देश में शिक्षा में हम लोग काफ़ी पिछड़े हुए। मुस्लिम समाज की अगर बात की जाए तो जो है शिक्षा में काफ़ी अभी आज भी पिछड़ा है। तो इतनी संपत्ति होने के बाद भी हम लोग जो है पिछड़ेपन के शिकार है। तो सरकार की मंशा सही नहीं थी। अगर जो इससे पहले की सरकारें रही, हम ये भी मानते हैं कि वक्फ का इस्तेमाल कुछ लोगों ने गलत तरीके से किया, अपने पर्सनल यूज़ के लिए किया, लेकिन वो संपत्ति ज़िंदा थी, ये थी कि हाँ संपत्ति है, आज नहीं तो कल कोर्ट के माध्यम से उनसे खाली कराई जा सकती है, यहाँ पे कुछ तामीर किया जा सकता है। लेकिन इस एक्ट के बाद बिल्कुल भी उम्मीद नहीं रहेगी कि हमारी संपत्ति हमारे पास बचेगी, हमारे बच्चों के भविष्य मुस्तकबिल अच्छा हो सकेगा। तो ये सब साजिशें हैं। आप रही सनातन की बात, तो आपको किसने रोका? आप सनातन बनाइए, आप आर्य समाज बनाए हो, आर्य समाज में बहुत से ऐसे काम आप करते हो जो जो है कोर्ट जिसकी इजाज़त नहीं देता है, लेकिन इसका हम विरोध नहीं करते हैं। इसलिए नहीं करते हैं कि आपकी जो है आस्था है, आपकी जो है मर्ज़ी है, आप जैसा करना चाहे करिए। आप सनातन बोर्ड बनाइए, किसने रोका है भाई? आप जो दान करने वाले होंगे, देखिए दिल जिसका बड़ा होगा वही दान करेगा। ये तो दान करी हुई संपत्तियाँ हैं, तो उसको ऊपर आप नज़र गड़ा कर इसको छीनने की कोशिश, ये बहुत ख़राब है और इस देश का मुसलमान और पिछड़ता जाएगा, काफ़ी पिछड़ा हुआ और पिछड़ता जाएगा। हमें एक उम्मीद थी जब नरेंद्र मोदी सरकार बनी 2014 में, उन्होंने कहा था कि सबका साथ सबका विकास, उन्होंने कहा था कि मुसलमानों के हाथ में एक हाथ में कंप्यूटर एक हाथ में कुरान देखना चाहते हैं। एक उम्मीद जागी थी कि शायद इस देश में परिवर्तन आएगा, लेकिन करनी और कथनी में बड़ा फ़र्क निकला। कपड़ों से पहचाने जाएंगे, ये सब तरह की बातें कही गई। तो हमें नहीं लगता इस देश के जो है उद्धार मुसलमानों को उद्धार होगा। अगर आप वाकई में हमदर्दी चाहते हैं, सबका साथ सबका विकास चाहते हैं, तो आप इन वक्फ संपत्तियों पे मुसलमानों के हित के लिए, उनके बच्चों के हित के लिए कोई कार्य करें जिससे हम आपको और आशा आंखों पे रखने की कोशिश करेंगे और हम आपको मानेंगे, तब तो लगेगा कि हाँ इस देश
सरकार का कहना तो यही है कि वो वक्फ में संशोधन करके पारदर्शिता लाएंगे, तमाम जो योजनाएं हैं वो मुस्लिमों के लिए लाएंगे, उन ज़मीनों का बेहतर इस्तेमाल हो पाएगा जो गलत तरीके से इस्तेमाल की जा रही हैं।
देखिए, लेकिन अभी तक इन्होंने इस बात को जो संशोधन बिल ला रहे उसमें नहीं जो है शो किया है कि आप बताइए, आप पब्लिकली आके बताइए कि नहीं हम ऐसा करेंगे। आप आप तो ये पर्दे के पीछे की बात करो और ये जो है सामने है। जब इस तीन सौ सत्तर वाला मामला हुआ था उसमें भी आपने देखा कि तीन सौ सत्तर में सिर्फ जो है वहाँ पे ज़मीन खरीद फरोख्त का ही मामला हुआ, इसके बाद कोई मामला हल नहीं हुआ। तो उसी तरह Waqf Board में भी होगा, आप कहते कुछ हो करते कुछ हो, इसलिए ये गलत है। आप भरोसा नहीं और।
सरकार की बातों पर भरोसा नहीं है आपको। भाई साहब, आप ये बताइए, जिस तरीके से Waqf Board है उसी तरीके से अब देवकी नंदन ठाकुर जो कथावाचक है वो कह रहे हैं सनातन बोर्ड भी होना चाहिए इस तरीके का।
सर देखिए, ये उनके आस्था, उनके धर्म का मसला है। हम सिर्फ इस वक्त Waqf Board पे बोलने आए हैं। हम ये चाहते हैं कि जित चूँकि जितनी भी वक्फ की ज़मीनें हैं, ये तमाम मुसलमानों ने अपनी अथाह मेहनत से, बड़ी मेहनत से बना बना के मुसलमानों की या आम इंसानों की कामयाबी के लिए ये ज़मीन दी थी। आज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक कानून बना के ये चाहती है कि वक्फ की ज़मीन भी छीन लें, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जितनी भी वक्फ की ज़मीन है सबसे पहले ठीक है आप एक्वायर भले कीजिए, लेकिन उसके साथ साथ इसका फ़ायदा सीधे और सीधे 99% मुस्लिम को पहुँचना चाहिए, यही उसके हकदार हैं। क्योंकि हमारी बहुत सी परेशानियां हैं, हम पहले ही परेशान हैं और, और मुझे हम लोग को आगे और परेशान करने कोई आदमी कोशिश ना करे, क्योंकि ये हमारी अपनी मेहनत की बनाई हुई, हमारे तमाम पीछे जितने भी हमारे अजदाद हैं उन्होंने अपनी गाड़ी मेहनत की कमाई से ये मुस्लिम को दी थी, ताकि जो लोग परेशान हैं या जहां मस्जिदें बनना है, दरगाहें बनना है, ये हमारी अपनी पर्सनल ज़मीनें हैं, इस पर किसी भी तरह की बुरी नज़र गवर्नमेंट नहीं डाले। और ठीक है
क्या आपको ये लगता है कि अगर संशोधन हो जाता है वक्फ एक्ट में तो क्या आपकी ज़मीनें आपसे छीन ली जाएंगी?
सर, पीछे जितना आप देख रहे हैं, देखते चले आए हैं, उसमें परेशानियाँ तो देखी हुई है। या तो फिर जो भारत का संविधान है या कोर्ट है वो हमें यकीन करा दे कि ठीक है, आपके साथ नाइंसाफ़ी नहीं होगी तो हम बेफिक्र होके हम आपके साथ कांधे से कांधा मिलाएंगे। बाकी फिर हम बात बार कह रहे हैं कि जितनी भी वक्फ की ज़मीनें हैं उसका 99% फ़ायदा मुस्लिम को ही पहुंचना चाहिए। ठीक सर।
कुल मिलाकर के निकल करके आ रहा सब कि सरकार की बातों पर भरोसा नहीं है। ऐसा लगता है कि अगर वक्फ एक्ट आएगा तो उसकी आड़ में संपत्तियों को हड़पने का काम किया जाएगा, ऐसा लगता है आपको?
देखिए, जब से ये सरकार आई है तब से लगातार मुसलमानों के ऊपर तरह तरह के मामलात हो रहे हैं। उनकी संपत्तियों को लेकर, उनके ऊपर झूठे मुकदमे लगाकर उन पे हर तरीके से हरेसमेंट किया जा रहा है। अब उसकी एक नई शक्ल जो है वो इस वक्त मौजूदा दौर में जो Waqf Board का जो बिल लाया जा रहा वो है। उस बिल आने से ये सभी को मालूम है, चाहे हम हो या गैर हो, सबको मालूम है कि ये सीधे सीधे मुसलमानों की अब संपत्ति पे डाका डाला जा रहा है। क्योंकि हमारी जो हमारे पूर्वज थे उन्होंने इसको सिर्फ इसलिए वक्फ करा था कि हमारी आने वाली नस्लें जो हैं वो इससे तालीम हासिल कर सकें, अपने मजहबी जो मामलात हैं उसको मज़ार हैं, दरगाहें हैं, इसमें वक्फ की संपत्तियों में तमाम चीज़ें आती हैं।